नमस्कार, GDC Reasi से 11 COVID Positive मामले सामने आए हैं। आज सुबह यहां पर रैपिड टेस्टिंग हुई और 11 विद्यार्थी जो हैं वो पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसके बाद 24 तारीख तक के लिए विद्यार्थियों के लिए College को बंद कर दिया गया है। Government General Zorawar Singh Memorial Degree College Reasi में इस समय हम मौजूद हैं और हमारे साथ GDC Reasi के प्रिंसिपल डॉक्टर चंद्रशेखर जी हैं, उनसे अधिक जानकारी लेते हैं। सर, ग्यारह मामले सामने आए हैं, कब तक के लिए College बंद किया गया है? क्या प्रोफेसर भी College में नहीं आएंगे या फिर वो College आते रहेंगे, और उसके बाद क्या-क्या कदम उठाए गए हैं?
जी, आज वैसे ये एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से एक टीम को आई थी, जो पहले भी हम रूटीन मतलब जनरली रोटेशन में हम उनको रिक्वेस्ट करते रहते हैं कि रैंडम टेस्ट करवाते रहें बच्चों का, स्टाफ का। तो पिछली बार भी कोई महीना पहले एक टेस्ट हुआ था पूरे स्टाफ का और कुछ स्टूडेंट का, तो उसमें कोई भी पॉजिटिव रिपोर्ट नहीं आई थी, सारे के सारे नेगेटिव रिपोर्ट थी। इस बार फिर टीम आई थी आज, तो हमने स्टूडेंट को इकट्ठा किया और उनकी एक टेस्टिंग हुई, तो उसमें से अभी मुझे रिपोर्ट वर्बली ही मिली है कि 11 Students Positive आए हैं। तो इमीडिएटली जैसे ही मुझे ये वर्बल रिपोर्ट मिली, मैंने एक अपने स्टाफ की, पूरे स्टाफ की मीटिंग की और मीटिंग में इमीडिएटली हमने सैनिटाइजेशन जो हम रूटीन में करवाते रहते हैं, वीकली हमारी सैनिटाइजेशन होती रहती है, तो आज से ही हमने वो सैनिटेशन ड्राइव जो शुरू कर दी है। और वो मतलब आज क्या है, जैसे आज थर्सडे है, फ्राइडे, सैटरडे और संडे तक सैनिटाइजेशन होती रहेगी डिफरेंट ब्लॉक की, वो हमने इंस्ट्रक्शन दे दी हैं। तो मंडे संडे तक वो सारा काम हो, तीन दिन के लिए कल वैसे भी कल छुट्टी है, सैटरडे को हमने ऑफ रखा है, तो संडे को फिर छुट्टी है, मंडे को क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क तो हमने करने हैं, बच्चों की आरआर बनानी है, बच्चों की एडमिशन चल रही है, तो स्टाफ मेरे पास परमानेंट थोड़ा ही है, तो स्टाफ को मैंने रिक्वेस्ट किया है कि वो सैनिटाइजेशन हो जाएगी और वो सब स्टाफ अपना टेस्ट भी करवाएंगे स्पेशली अपने लेवल पे। अब छुट्टियाँ, अब यहाँ तो मैं यहीं करवा देता, बट अब निकल गए हैं, थोड़ा पैनिक सा हो ही जाता है थोड़ा सा, तो मैंने उनको सबको बोल दिया, मिनसा मीटिंग बन गए हैं, उनको रिक्वेस्ट कर दी है कि सब स्टाफ अपना अपना रिपोर्ट टेस्ट करवाएगा, कोविड टेस्ट करवाएगा और मंडे को जब वो आएंगे अपनी रिपोर्ट लेकर साथ में आएंगे। और स्टूडेंट को कम से कम सबने यही सजेशन दिया कि वन वीक के लिए, फाइव डेज़ के लिए एटलीस्ट इनको आप बच्चों को जो घर से ही इनको ऑनलाइन क्लासें भी होंगी, मैंने वो मिनसा मीटिंग में भी क्लियर कर दिया है। बच्चे फाइव डेज़ के लिए उनको पेरेंट्स के भी फ़ोन आना शुरू हो गए हैं, नेचुरली एक पैनिक हो जाता है, दो सालों से चल रहा है सिस्टम, तो हम इसको सब झेल रहे हैं। तो बट हमारी ओर से पूरा प्रिकॉशन लिए जा रहे हैं। बच्चों को हम पूरा स्टाफ हमारा ऑन फुट होता है, बच्चे सोशल डिस्टेंसिंग को पूरा मेंटेन करते हैं, सब ने मास्क पहनी होती है, सबके हाथ में सैनिटाइज़र होता है। ये पूरा स्टाफ मेरा जो है ऑन फुट होता है, मैं तो अकेला क्या कर सकता हूँ, लेकिन स्टाफ बहुत अच्छा है यहाँ पर और पूरी कोऑपरेट करता है और बच्चों को टाइम टू टाइम गाइड करते रहते हैं। तो इस तरीके से अब हमने ट्वेंटी फोर्थ को और बच्चों को भी स्पेशली हमने मैसेज सबको दे दिया है कि जो भी वही बच्चा हम अलो करेंगे फ़िलहाल, एक तो किसी को टेम्परेचर नहीं होना, वो बच्चे को पहले इंस्ट्रक्शन भी दी है पर फिर भी बता रहे हैं जिसको टेम्परेचर छोटा मोटा भी है, जुकाम है कुछ है, वो बच्चा नहीं आए, और आप बच्चा उसी को अलो करेंगे ट्वेंटी फोर्थ को जो अपनी रिपोर्ट नेगेटिव दिखाएगा। हमें मैंने बच्चों के
जी, आज कुल मिलाकर कुल कितने बच्चों का टेस्ट हुआ था, कोई अगर जानकारी आपको हो, और नेगेटिव रिपोर्ट होने के बाद ही 24 तारीख को विद्यार्थी College में पढ़ाई कर पाएंगे?
हाँ मुझे पता है। नहीं, बच्चों की पढ़ाई ना मैंने बंद नहीं कर दी। वो मैंने मुंसा मीटिंग में सब टीचर ने खुद कहा है कि सर, जब तक हो सकता आगे भी कुछ सिचुएशन हमारी नहीं नॉर्मल हुई या बच्चों की या रिपोर्ट लेकर नहीं आए नेगेटिव, तो मैंने रिस्क नहीं लेना है, क्योंकि लाइफ का मसला है। तो हमने उन टीचरों को आज से बोल दिया है कि बच्चे ऑनलाइन पढ़ेंगे। वो मुंसा मीटिंग में डिसाइड कर दिया, सब टीचर ने खुद कहा है, सर, हम बच्चों की पढ़ाई थोड़ी, पहले भी तो एक साल ऑनलाइन क्लासें होती रही, अब ऑफलाइन 5 दिन के लिए, बेशक 5 दिन भी बहुत होते हैं, ऊपर से इनके एग्जाम आ जाएंगे, वो टीचर कंटिन्यू इनकी ऑनलाइन क्लासें घर से लेंगे, जैसे भी लेंगे, ले, पहले रूटीन में ले रहे थे, वो क्लासें कभी बंद नहीं होंगी इनकी। क्या पता ट्वेंटी फोर्थ को भी जब बच्चे यहाँ पर अपनी रिपोर्ट लेकर नहीं आएंगे, आनाकानी करेंगे, या कोई और पॉजिटिव निकल जाए बाई चांस, तो हमें नेक्स्ट मीटिंग में हम उसमें डिसाइड कर लेंगे, ट्वेंटी फोर्थ को फिर एक मीटिंग कर रखेंगे। तो जो सिचुएशन होगी, अगर सिचुएशन नॉर्मल होगी तो हम ऑफलाइन करेंगे, अगर सिचुएशन नहीं नॉर्मल हुई या बच्चों ने रिपोर्ट नहीं लाई या बच्चों के पॉजिटिव टेस्ट आए, तो हम उसको ऑनलाइन पे मोड पे फिर उसको हम कंटिन्यू करेंगे। बट बच्चों की पढ़ाई में कोई असर नहीं होगा।
जो 11 पॉजिटिव मामले आए हैं, क्या उन्हें शिकायतें भी थी, बीमार थे वो, टेम्परेचर था, कुछ ऐसी जानकारी
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। हमारी पूरी टीम बैठी होती है पूरे, ऐसा कुछ नहीं था, बच्चे बिल्कुल ठीक थे। मेरे पास ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं है कि वो बीमार थे। बीमार बच्चों को तो मैंने पहले तीन बंदे वहाँ गेट पे लगाए हैं, जो उनको बोला हुआ है कि जो बच्चा का कोई भी सिम्टम है उसको अंदर एंटर नहीं करने देना। किसी बच्चे ने कोई ऐसी शिकायत नहीं की कि मैं बीमार हूँ। और पर्टिकुलरली ये इंस्ट्रक्शन है ही सबको है कि बीमार बच्चा तो लो हो ही होगा नहीं College में। आप कोई छुपा के रखेगा तो वो तो हज़ार बच्चा College में पढ़ता है, तो मैं अब वो तो अलग बात होगी ना, वो तो छुपाने वाली बात तो है नहीं, पर कोई गलती से छुपाता है तो फिर उसका भी थोड़ा सा गलत है।
जी जी, चलिए, शुक्रिया, धन्यवाद सर।
Thank you.
धन्यवाद। तो 11 पॉजिटिव मामले सामने आने के बाद, जिसमें तमाम विद्यार्थी हैं, College 24 तारीख तक के लिए ऑफलाइन एजुकेशन जो है वो बंद कर दी गई है। हालांकि इस दौरान ऑनलाइन एजुकेशन जो है वो चलती रहेगी। स्टाफ को 22 तारीख को आने के लिए कहा गया है और कोविड नेगेटिव रिपोर्ट चाहिए होगी, और विद्यार्थी जो 24 तारीख को आएंगे वो, वो भी कोविड नेगेटिव रिपोर्ट लेकर ही यहाँ पर आ सकते हैं। अ, जिनके पास रिपोर्ट नहीं होगी उन्हें यहाँ पर अलो नहीं किया जाएगा। इस दौरान ऑनलाइन एजुकेशन जो है वो लगातार चलती रहेगी। तो एक बार फिर आपको बता दें कि general Zorawar Singh memorial degree college Reasi से 11 विद्यार्थी COVID Positive आए हैं, जिसके बाद 24 तारीख तक के लिए College को बंद कर दिया गया है और ऑनलाइन एजुकेशन इस दौरान चलती रहेगी। तो चलिए फिलहाल इस अपडेट में इतना ही। मेरे सहयोगी संयम के साथ मुझे दीजिए अनुमति। धन्यवाद।